India people and economy का चैप्टर पॉपुलेशन, इस एक वीडियो में हम इसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे। अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ लिया उसके बाद आप ये वीडियो देख रहे हो तो ये वीडियो देखने के बाद आपका पूरा चैप्टर प्रिपेयर हो चुका होगा, आप बोर्ड में हंड्रेड परसेंट स्कोर इस चैप्टर से कर रहे होगे। अगर एनसीईआरटी अभी तक अच्छे से नहीं पढ़ी है तो उसके लिए आप आचार्य दीदी का एक्सप्लेनेशन वीडियो देख सकते हैं। How population data are collected, या फिर यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पॉपुलेशन डेटा के लिए हमारे पास क्या सोर्स है, या फिर सेंसस के बारे में बताओ। सब में हम सिमिलर आंसर लिख रहे होंगे। हर टेन ईयर्स में हम एक सेंसस ऑपरेशन करते हैं जिसके थ्रू हम पॉपुलेशन डेटा को पूरा कलेक्ट करते हैं थ्रू आउट the country. हमारा पहला सेंसस, एक ऑफिशियल कंप्लीट सेंसस हमने कंप्लीट किया था 1881 में। 1872 में एक पायलट सेंसस हुआ था, एक ट्रायल रन जैसा हुआ था, लेकिन जिसको हम ऑफिशियल फर्स्ट सेंसस नहीं बोल सकते। तो ऑफिशियल फर्स्ट सेंसस की डेट आप अच्छे से याद रखिएगा, 1881 और 1872 पायलट सेंसस। अब यहाँ पे आप देख के बोलोगे कि कितने सारे क्वेश्चन डाल दिए, ये क्या है। सारे क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए पॉज करके, सब में आपको देखने को मिलेगा कि हम सिमिलर चीज़ की ही बात कर रहे हैं। सारे टॉपिक्स में हम फिजिकल फैक्टर्स, पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन के जो फैक्टर्स हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। तो अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है और एग्जैक्ट सेम आंसर नहीं होगा, लेकिन सारे क्वेश्चन का आंसर सिमिलर ही होगा। तो पूरा पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन मैं आपको समझा देता हूँ, फिर किसी भी वर्ड्स में क्वेश्चन की फ्रेमिंग हो आपसे आंसर बन रहा होगा। सबसे पहली चीज़ कि हमारे इंडिया में जो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है वो हर जगह अलग-अलग है। किसी जगह पर बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, किसी जगह पर कम पॉपुलेशन है। तो अगर आपसे फैक्टर्स पूछे जाते हैं तो आप लिखेंगे लैंड, वहाँ का वेदर, वहाँ की वाटर अवेलेबिलिटी, वहाँ की हिस्ट्री की कितने टाइम से वहाँ पे सेटलमेंट है, ये हो गए हमारे सारे फैक्टर्स। अब हम एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं। हमारे नॉर्थ इंडियन प्लेन्स हो गए, डेल्टाज हो गए, कोस्टल प्लेन्स हो गए, ये वो जगह है जहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है क्योंकि यहाँ का वेदर अच्छा है, यहाँ पे वाटर अवेलेबिलिटी अच्छा है। लेकिन सदर्न रीजन्स हो गए, सेंट्रल स्टेट्स, द हिमालयाज और कुछ नॉर्थ और वेस्ट के कुछ रीजन्स जहाँ पे कम पॉपुलेशन रहती है क्योंकि वहाँ पे फैक्टर्स फेवरेबल नहीं है। सिमिलरली ये जो चीज़ है वो चेंज होती रहती है, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ही पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन सेम ही होगा। फॉर एग्जाम्पल राजस्थान में आज की डेट पे वाटर अवेलेबिलिटी को बढ़ा दिया गया है फैमिली फार्मिंग के लिए, तो यहाँ पे अब पॉपुलेशन और ज़्यादा आ रही है। झारखंड रीजन जैसे हो गया, वहाँ पे हमें मिनरल्स और एनर्जी रिसोर्सेस मिले, तो जहाँ पे जिस रीजन में रिसोर्सेस हमें मिल जाते हैं वहाँ पे भी पॉपुलेशन शिफ्ट होने लगती है और ज़्यादा रहने लगती है। और भी क्या फैक्टर्स है हमारे पास, एक फैक्टर है हिस्ट्री वहाँ की, कितने टाइम पहले से वहाँ पे सेटलमेंट्स बनी हुई है, कितने टाइम से लोग वहाँ पे सेटल होकर एग्रीकल्चर वगैरह कर रहे हैं, प्लस कितना ईजी है वहाँ पे ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन करना। इसके एग्जाम्पल्स हैं रिवर्स के पास के जो एरियाज होते हैं, कोस्टल एरियाज होते हैं, वहाँ पे कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि बहुत पुराने सेटलमेंट्स बने हुए हैं, तो भले ही वहाँ पे आज की डेट में कंपैरेटिवली उतना अच्छा लैंड नहीं है, लेकिन सिंस वहाँ पे बहुत पुराने सेटलमेंट्स हैं, प्लस वहाँ पे ट्रैवल एंड कम्युनिकेशन ईजी है, तो हमें देखने को मिलता है कि वहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेशन रह रही होती है। एक और फैक्टर है कि जॉब अवेलेबिलिटी कितनी है। जितने भी हमारे बड़े सिटीज़ होते हैं, चाहे दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, पुणे, अहमदाबाद, चेन्नई, जयपुर, यहाँ पे जॉब अवेलेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, यहाँ पे अर्बनाइजेशन काफ़ी होता है, डेवलप डेवलप्ड सिटीज़ हैं ये सारे हमारे, तो यहाँ पे हमें ज़्यादा पॉपुलेशन देखने को मिल जाती है कंपेयर टू वहाँ पे जहाँ पे जॉब अवेलेबिलिटी ज़्यादा नहीं है। अगला क्वेश्चन है define density of population and इसके क्या सिग्निफिकेंस है स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन को समझने में। जो हमारा लैंड डिस्ट्रीब्यूशन है लोगों का, किस जगह पर कितने लोग रह रहे हैं, उसको समझने में इसकी क्या सिग्निफिकेंस है। बाकी क्वेश्चन भी आप पॉज करके पढ़ सकते हैं, सब में अलग अलग वर्डिंग्स है। जो क्वेश्चन है बोर्ड का वो किसी भी वर्डिंग में आ सकता है, लेकिन हमें मेन टॉपिक पता होना चाहिए तो हम उसका आंसर कर सकते हैं। पॉपुलेशन डेंसिटी का मीनिंग होता है कि किसी एक रीजन में कितनी पॉपुलेशन रह रही है, उसको हम बोलते हैं उसकी डेंसिटी। ये हमें हेल्प करता है स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन को समझने में। हमारे इंडिया की अगर अपन बात करें, हम बात कर रहे हैं 2011 के सेंसस के जो नंबर्स हैं उनकी, सारे आंसर में हम यही नंबर्स देख रहे होंगे। तो हमारे एक स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में 382 पीपल रह रहे हैं। ये ओवर the past 50 years काफ़ी ह्यूज अमाउंट में बढ़ा है। अगर अपन 1950 की वन की बात करें तो इसी रीजन में 117 लोग रह रहे होते थे, लेकिन आज की डेट पे ये 382 तक नंबर पहुंच चुका है। तो over the past 50 years 200 people पर स्क्वायर किलोमीटर तक नंबर बढ़ चुका है। अगर अपन अलग-अलग इंडिया के रीजन्स की बात करें तो ये डेंसिटी हमें अलग-अलग देखने को मिलती है डिपेंडिंग अपॉन मैनी फैक्टर्स। हमें देखने को मिलता है अरुणाचल प्रदेश के रीजन में 17 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर है, लेकिन वहीं अगर अपन national capital territory of Delhi की बात करें जहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी ज़्यादा है, वहाँ पे डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा है, तो हमें देखने को मिलता है कि डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, 11,297 पर्सन्स। पॉपुलेशन डेंसिटी हमें समझने में हेल्प करती है कितने लोग किस जगह पर रह रहे हैं, लेकिन ये एक बेसिक मेजर है। अगर हमें ये समझना है कि लोग उस लैंड का किस तरीके से यूज़ कर रहे हैं वहाँ पर रहने वाले लोग, तो हमारे पास दो और फैक्टर्स आ जाते हैं, फिजियोलॉजिकल डेंसिटी और एग्रीकल्चरल डेंसिटी। फिजियोलॉजिकल डेंसिटी यानी कि टोटल पॉपुलेशन उस जगह की divided by net cultivated area, जितना एरिया कल्टीवेट किया गया है। और एग्रीकल्चरल डेंसिटी यानी कि टोटल पॉपुलेशन जो एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है, यानी कि एग्रीकल्चर लेबर्स और फार्मर्स वगैरह उनकी families divided by net cultivable area जो उन्होंने कल्टीवेट किया हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा आता है define population growth and its components. तो हम पूरा पॉपुलेशन ग्रोथ की यहाँ पे बात कर लेंगे। ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन यानी कि एक टाइम पीरियड के बीच में कितनी पॉपुलेशन चेंज हुई है उसको हम बोलते हैं growth of population. It's, uh, expressed in percentage कि 10%, 20%, 30%। जो पॉपुलेशन ग्रोथ है उसके दो कंपोनेंट हमें देखने को मिलते हैं। एक हो गया नेचुरल कंपोनेंट। नेचुरल कंपोनेंट यानी कि टोटल हमने कंपेयर कर लिया डे, uh, क्रूड बर्थ और क्रूड डेथ रेट्स कितनी है, कि भाई इतनी बर्थ रेट हुई है, इतनी डेथ रेट हुई है, उस समय समझ में आ गया कि चेंज ऑफ पॉपुलेशन कितनी हुई है। दूसरी एक चीज़ होती है इंड्यूस्ड, अ, कंपोनेंट, यानी कि वो फैक्टर्स जो कि एक्सटर्नल फैक्टर्स के कारण चेंज हो रहे हैं। इसमें क्या क्या आ गए, कितने लोग माइग्रेट कर रहे हैं, कितने लोग इनवर्ड माइग्रेशन कर रहे हैं, किसी जगह पर आ रहे हैं जॉब अपॉर्चुनिटीज़ या फिर फेवरेबल कंडीशंस के कारण, और कितने लोग उस जगह से बाहर निकल रहे हैं, क्योंकि ये भी डिफाइन करता है कि उस जगह में पॉपुलेशन बढ़ रही है या कम हो रही है। अगर अपन डिकेडल यानी कि 10 ईयर्स की बात करें या फिर annual growth rate of population की बात करें इंडिया में, तो काफ़ी ज़्यादा हाई है दोनों के दोनों, क्योंकि ओवरऑल पॉपुलेशन हमारी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है हर रीजन में। तो Growth rate of India's population is 1.64%, इसको आप याद रखिएगा। वैसे यहाँ पे साइड में आपको एक बॉक्स में क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, what do you mean by population doubling time. ये एकदम बेसिक क्वेश्चन है, आप खुद से आंसर कर सकते हैं, इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। Describe the third phase of growth of population in India. लेकिन सिर्फ थर्ड फेज नहीं, फर्स्ट सेकंड फोर्थ फेज के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। हो सकता है आपको थोड़ा थोड़ा सबके बारे में लिखना हो, किसी एक के बारे में ज़्यादा लिखना हो, तो हम सबके बारे में काफ़ी डिटेल में बात कर रहे होंगे। यहाँ पे मैंने एक एक लाइन चारों के बारे में लिख दी है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि जब भी आपको रिवीजन करना हो तो आप फटाक से देख लो, आपको एक बेसिक आइडिया लग जाए और बाकी चीज़ें याद आ जाएं। लेकिन इतने से काम नहीं चलेगा ना, जब आपको सिर्फ एक के बारे में लिखने को आएगा तो आपको पूरा लिखना होगा। तो हम एक एक करके चारों की इन डेप्थ बात कर लेंगे ताकि कुछ भी क्वेश्चन आए आपसे बन रहा हो। तो हमने पहले ही बात कर ली है, बर्थ और डेथ रेट्स के कारण ये नंबर चेंज होता है पॉपुलेशन ग्रोथ का, माइग्रेशन वगैरह के कारण चेंज होता है। तो हमारे इंडिया में हमें चार फेजेस देखने को मिले। फेज नंबर वन है, वैसे एक और चीज़, ये जो रेड मार्क से क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है, कई बार टॉपिक के बीच से भी क्वेश्चन आ जाते हैं तो वो रेड कलर से मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। फेज नंबर वन है 1901 से 1921 का पीरियड। ये वो पीरियड था जब हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ स्टेगनेंट थी, रुकी हुई थी। क्यों? हम अंडर कॉलोनी थे, हमारे यहाँ फेमाइंस वगैरह काफ़ी ज़्यादा आते थे, डेथ रेट्स काफ़ी ज़्यादा हाई था, इसलिए ये हमें यहाँ पे देखने को मिलता है कि growth rate was notably low. इसी के बीच में एक पीरियड आया था 1911 और 1921 के बीच का, जहां पे हमें नेगेटिव रेट देखने को मिलती है हमारे इंडिया में। अब क्यों ऐसा रीजन था इस फेज में इतनी नेगेटिव रेट क्यों आई थी, क्यों इतनी स्टेगनेंट रेट थी? क्योंकि बर्थ्स तो हाई हो रहे थे लेकिन डेथ रेट्स भी बहुत ज़्यादा हाई थे। हमारे यहाँ हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ नहीं थी, फेमाइंस वगैरह फैल रहे थे, इलिटरेसी भी बहुत ज़्यादा थी, इसलिए बर्थ रेट्स बहुत ज़्यादा थे। इनएफिशिएंट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स था, कोई भी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ या फिर एसेंशियल प्रोडक्ट्स वगैरह ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाते थे। तो इन सारे केसेस के कारण हमारा फेज वन में हमें स्टेगनेंट ग्रोथ देखने को मिलती है। फेज टू है 1921 से 1951, मोस्टली इसमें भी हम अंडर कॉलोनी थे, लेकिन यहाँ पे हमें कंसिस्टेंट पॉपुलेशन एक्सपेंशन देखने को मिल जाता है। क्यों? अब हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ बढ़ रही थी, सैनिटेशन नेशन वाइड इंप्रूव हो रहा था, मॉर्टेलिटी रेट यानी कि डेथ रेट्स हमारे एरिया में कम हो रही थी। यहाँ पे हमें ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन सिस्टम्स का एडवांसमेंट देखने को मिलता है, तो जो फैसिलिटीज़ थी वो अब हर जगह तक प्रोवाइड की जा रही थी, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स बेटर हो रहे थे। तो भले ही इस रीजन में, इस टाइम पीरियड में हमें इकोनॉमिक डिप्रेशन देखने को मिला, भले ही इस पीरियड में हमें वर्ल्ड वॉर टू देखने को मिली, लेकिन फिर भी हमें देखने को मिलता है कि कंसिस्टेंट पॉपुलेशन एक्सपांशन हमारे यहाँ पे हो रहा था। यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला है कि डेथ रेट थोड़ा कम हुआ है, लेकिन जो बर्थ रेट है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा है और बढ़ते चले जा रहा है, तो इसलिए यहाँ पे हमें एक्सपेंशन देखने को मिलता है। फेज थ्री आ जाता है 1951 से 1981 के बीच में। अब हम इंडिया डेवलप हो रहा था इस टाइम पीरियड में, तो यहाँ पे हमें काफ़ी एक्सप्लोजन देखने को मिलता है पॉपुलेशन में। मॉर्टेलिटी रेट्स कम होते हैं क्योंकि अब बेटर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं तो डेथ्स कम हो रही हैं। फर्टिलिटी रेट लेकिन काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हैं, यानी कि फर्टिलिटी रेट यानी कि विमेन जो कितने नंबर ऑफ चाइल्ड्स को बर्थ दे रही है, तो ये नंबर काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है। तो यहाँ पे हमें 2.2 परसेंट की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट देखने को मिल जाती है। ये पोस्ट इंडिपेंडेंस का टाइम था जहाँ पे हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ वगैरह आई थी, डेवलपमेंट काफ़ी हो रहा था, सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग की जा रही थी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, हमारे हेल्थ लोगों की बेटर हो रही थी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ रहा था। तो इन सारे फैक्टर्स के कारण अब डेथ्स कम हो रही है, बर्थ्स अभी भी ज़्यादा हो रहे हैं, तो पॉपुलेशन एकदम से एक्सप्लोड कर गई। और एक चीज़ क्या है कि बर्थ रेट्स वगैरह ब-, बढ़ रहे हैं, डेथ रेट कम हो रहा है, लेकिन एक दूसरा फैक्टर भी था जो हमने एक्सटर्नल फैक्टर्स की बात की थी, वो था इंटरनेशनल माइग्रेशन। हमारे यहाँ पे तिब्बत, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, इन रीजन से काफ़ी सारे लोग इंडिया में आ रहे थे, तो इसलिए भी हमारे यहाँ की पॉपुलेशन काफ़ी फेज़ थ्री में बढ़ रही थी। अब आता है फेज़ फोर, 1981 से प्रेजेंट डेट तक। ये पो-, ये टाइम पीरियड में हमें देखने को मिलता है कि ग्रोथ रेट अभी भी हमारी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन अब धीरे-धीरे कम होना चालू हो रही है। हमें डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी देखने को मिल रही है क्रूड बर्थ रेट में। तो अब यहाँ पे क्या है, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ वगैरह तो अभी भी इन्वॉ-, इंप्रूव हो रही है, तो डेथ रेट अभी भी कम है, लेकिन अब बर्थ रेट भी धीरे-धीरे कम हो रहा है। किन फैक्टर्स के कारण बर्थ रेट कम हो रहा है? अब जो मैरिज की एज है वो धीरे-धीरे थोड़ी बढ़ने लगी है, चाइल्ड मैरिज वगैरह बहुत कम हो रहा है, यंग एज पे लोग शादी नहीं करते आज की डेट में। प्लस क्वालिटी ऑफ लाइफ लोगों की बढ़ गई है, तो अब लोग क्वालिटी ओवर क्वांटिटी पे बिलीफ रख रहे हैं, ज़्यादा बच्चे नहीं हो रहे हैं। प्लस हमें फीमेल एजुकेशन देखने को मिलता है जिससे फैमिली प्लानिंग इंप्रूव हो रही है। ये सारे फैक्टर्स हैं। तो ओवरऑल इन कंक्लूजन हमें देखने को मिलता है कि अभी भी हमारे यहाँ पे जो ग्रोथ रेट है इंडिया में वो काफ़ी ज़्यादा हाई है, हमारे नंबर्स काफ़ी ज़्यादा हाई हैं, हमारे जो प्रोजेक्शंस हैं वो काफ़ी हाई अभी भी हमें देखने को मिलते हैं, 1350 मिलियन बाय 2025। तो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, अभी भी काफ़ी बढ़ रही है, लेकिन धीरे धीरे हमें बर्थ रेट में अब डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। What are the salient features of population in of India? तो अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है वो किसी आपको एक फेज से नहीं आएगा, ये ओवरऑल देखने को आपको मिलेगा। तो चारों का मिला के इसका आपको आंसर करना पड़ रहा होगा। तो चारों हमने देख लिए, आप आंसर कर सकते हैं। An important aspect of population growth in India is the growth of its adolescents. Elaborate. तो अब हमें पूछा जाएगा कि एडोलेसेंट्स के बारे में आप बताइए, या फिर दूसरे क्वेश्चन में भी हमने इसी के बारे में बात करी है कि क्या-क्या चैलेंजेस गवर्नमेंट के सामने आते हैं, तो पूरा हम डिस्कस इसको कर लेते हैं। जो एडोलेसेंट पॉपुलेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फ्यूचर को पूरा डिफाइन करती है कि फ्यूचर में क्या-क्या हमें डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे, क्या ट्रेंड्स हमें पॉपुलेशन ग्रोथ वगैरह में देखने को मिलेंगे। एडोलेसेंट से हम बात कर रहे हैं 10 से 19 ईयर्स वाले बच्चों की। ये टोटल 20.9% ऑफ इंडियन पॉपुलेशन कंप्राइज करती है, जिसमें से 52.7 मेल्स हैं, 47.3% फीमेल्स हैं। Geography के जो आंसर्स हैं ना उनमें समझाने का ज़्यादा कुछ नहीं होता है, बेसिक क्वेश्चंस होते हैं, बेसिक टॉपिक्स होते हैं, लेकिन ये नंबर्स हमारे Geography की इंपॉर्टेंस को होल्ड करते हैं। आंसर तो कोई भी लिख लेगा, लेकिन जो नंबर्स लिख पाएगा उसको मार्क्स मिलेंगे। तो जो नंबर्स थोड़े ज़्यादा हैं लेकिन आपको याद करने पड़ेंगे। तो जो एडोलेसेंट्स हैं ये एक तरफ पोटेंशियल तो है हमारे इंडिया का, लेकिन हमें कुछ प्रॉब्लम्स भी इनमें देखने को मिल जाती हैं। अगर प्रॉपरली गाइड और डायरेक्ट नहीं किया तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो इस एज में बच्चों को फेस करनी पड़ती हैं। तो मेजर कंसर्न्स क्या हैं इन प्रॉब्लम से रिलेटेड, कौन से मेजर कंसर्निंग प्रॉब्लम्स हैं उनको हम देख लेते हैं।
अर्ली मैरिज ये अभी भी प्रॉब्लम है। इलिटरेसी स्पेशली फीमेल्स में हमें देखने को मिलता है कि कई एरियाज में फीमेल्स को पढ़ाया नहीं जाता है। School drop drop out rates कई बार कंसर्निंग होते हैं कई रीजन्स के। इनएजुकेट न्यूट्रिशन कई जगहों पे इंडिया में अभी भी न्यूट्रिशन प्रॉपर लोगों को, बच्चों को नहीं मिल रहा है, which is a major concern for India. Maternal mortality rate यानी कि जो एडोलेसेंट मदर्स है उनमें हमें काफ़ी सारी डेथ्स देखने को मिलती हैं। H I V and AIDS prevalent है इन बच्चों में। फिजिकल और मेंटल डिसेबिलिटीज़ हैं। सब्सटेंस अब्यूज़, अल्कोहल और ड्रग्स वगैरह देखने को मिल जाता है। जुवेनाइल डिलिक्वेंसी यानी कि, अ, बच्चे जो अंडर एज हैं लेकिन वो भी क्रिमिनल, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, which is a major concern. और इन सारी चीज़ों को, कंसर्न को दिमाग में रखते गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को एक्ट्स लेने पड़ते हैं जिसके थ्रू गाइडेंस दी जा सके इन बच्चों को, प्लस इनका जो टैलेंट है उसको प्रॉपरली चैनल किया जा सके, यूटिलाइज किया जा सके। Write a short note on NYP, National Youth Policy of Government of India 2003। हो सकता है क्वेश्चन आ जाए तो पुराना वाला क्वेश्चन और इस वाला क्वेश्चन को मिल के पूछ रहा हो तो आपको दोनों का आंसर एक, एक ही आंसर में लिखना हो, तो इसको भी हम देख लेते हैं। द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उसने इन एडोलेसेंट्स के प्रॉपर एजुकेशन के लिए ये स्कीम निकाली है ताकि इनका जो टैलेंट है वही सेम लाइन हम चैनल कर सकें, यूटिलाइज कर सकें। तो इसका फुल फॉर्म है द नेशनल यूथ पॉलिसी, जिसको 2014 में लॉन्च किया गया था, 2014 फरवरी में, जिसमें एक होलिस्टिक, एक कंप्लीट विजन लाया गया था इन बच्चों के ओवरऑल ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। बेसिकली इसका गोल क्या था, जो हमारे यूथ पॉपुलेशन है उसको हम सही से गाइड कर सकें, उसको प्रमोट कर सकें और इंडिया को ओवरऑल हम डेवलप कर सकें। जब हम यूथ की बात कर रहे हैं तो हम बात कर रहे हैं एज ग्रुप ऑफ 15 टू 29। फिर the national policy for skill development and entrepreneurship, ये एक अलग स्कीम है, 2015 में इनिशिएट की गई थी, जिसका पर्पस था कि इन यूथ ऑडियंस को, इन बच्चों को स्किल्स सिखाई जाएं जो कि रियल लाइफ में यूज़ की जा सकें। डिमांड सेंटर से लिंक, यानी कि जिन स्किल्स की डिमांड है, अ, हमारी इकोनॉमी में, वो स्किल्स इनको सिखाई जाएं ताकि वो इसको आगे फ्यूचर में यूज़ कर सके इकोनॉमी में कुछ प्रोड्यूस करने के लिए या फिर कुछ हेल्प करने के लिए। तो हमें यहाँ पे समझ में आता है कि जो सोशल कॉम्पोजिशन है, जो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है, उसको समझना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आप प्रॉपरली देख सको कि क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, पॉलिसीज़ क्या फॉर्म होने चाहिए और क्या-क्या हमें आगे स्टेप्स लेना चाहिए गवर्नमेंट को। अगला क्वेश्चन आता है, explain the rural urban population composition of India. हम बात करेंगे पहले रूरल पॉपुलेशन के पूरे सारे फीचर्स जितने भी हैं उनकी, फिर हम अर्बन पॉपुलेशन की बात करेंगे। जो पॉपुलेशन कॉम्पोजिशन है ये इस पे भी डिफर करती है कि भाई कौन सी पॉपुलेशन रूरल एरियाज में रह रही है, कौन सी पॉपुलेशन अर्बन एरियाज में रह रही है, ये भी एक फैक्टर है। तो सोशल और इकोनॉमिक फैक्टर्स यहाँ पे आ जाते हैं। अगर हम इंडिया की बात करें तो यहाँ पे ये वाला जो फैक्टर है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक मेजर सेक्शन है जो कि विलेज एरियाज में रह रहा है। यहाँ पे हमें डिवाइड देखने को मिलता है अर्बन और रूरल पॉपुलेशन में। तो कितना पॉपुलेशन है, 68.8% of people still reside in villages. Six 40,867 विलेजेस हैं, जिसमें से 93.2% इनहेबिटेड है, यानी कि इतने सारे विलेजेस ऐसे नहीं कि खाली हैं, यहाँ पे अभी भी लोग रह रहे हैं। हमारे इंडिया के अगर अपन कुछ रीजन्स की बात करें, बिहार, सिक्किम, यहाँ पे हमें काफ़ी हाई परसेंटेज में पॉपुलेशन देखने को मिलती है जो कि विलेजेस में रह रही है। लेकिन अगर कॉन्ट्ररी गोवा, महाराष्ट्र रीजन्स की बात करें तो यहाँ पे कम रूरल पॉपुलेशन का नंबर हमें देखने को मिलता है। इसमें भी जो विलेजेस के साइजेस हैं वो काफ़ी डिफर करते हैं प्लेस टू प्लेस। कहीं पे 200% के विलेजेस हैं, उनसे भी कम लोग, कहीं पे हमें देखने को मिलता है कि 17,000 और प्लस मेंबर्स के विलेजेस हैं। फिर अब क्या वो फैक्टर्स हैं जो रूरल पॉपुलेशन के कॉन्सेंट्रेशन को इन्फ्लुएंस करते हैं? अगर अर्बनाइजेशन ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो रूरल पॉपुलेशन कम होगी। रूरल अर्बन माइग्रेशन कब ज़्यादा होगा? जब अर्बन एरियाज़ में ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। तो अगर कहीं पे अर्बन एरियाज़ में काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव हैं, तो वहाँ पे पॉपुलेशन शिफ्ट हो रही होगी और रूरल अर्बन माइग्रेशन हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, बोथ इंट्रा स्टेट यानी कि within the state and inter state यानी कि दूसरे स्टेट्स में। अब हम बात करते हैं अर्बन पॉपुलेशन की। 31.16% of India's total population lives in urban areas और हमें काफ़ी ग्रोथ देखने को मिली है क्योंकि इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, हेल्थ कंडीशंस बेटर हो रही हैं, तो अब अर्बन पॉपुलेशन नंबर में बढ़ रही है धीरे धीरे जैसे जैसे डेवलपमेंट हो रहा है। लेकिन पूरे इंडिया में हमें डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, कहीं पे ज़्यादा अर्बन माइग्रेशन है, कहीं पे कम है। अगर अपन बात करें आ, सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज की, तो हमें मेनली यही चीज़ देखने को मिली है कि हमें अर्बन पॉपुलेशन में इंक्रीज देखने को मिला है। तो इससे क्या समझ में आता है, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है और रूरल अर्बन माइग्रेशन बढ़ रहा है। किन रीजन्स के कारण, अगर ये लिखने को आएगा तो हम क्या लिखेंगे, road networks, rail networks better हो रहे हैं, इंडस्ट्रियल जोन्स बन रहे हैं, अर्बन कॉरिडोर्स यानी कि काफ़ी डेवलप्ड अर्बन सेंटर्स बन रहे हैं जहाँ पे अब माइग्रेशन देखने को मिल रहा है हमें रूरल टू अर्बन। और जस्ट इसके ऑपोजिट अगर कहीं पे अर्बन स्टेगनेशन, एग्रीकल्चरल स्टेगनेशन है या फिर जोग्राफिकल चैलेंजेस हैं, तो वहाँ पे हमें अर्बनाइजेशन के रेट्स कम देखने को मिलते हैं। Write a short note on linguistic composition of India, not so important, लेकिन एक छोटा सा टॉपिक है, पढ़ लेते हैं ना, वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है क्योंकि कम आता है। लेकिन हमारे लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी में हमें देखने को मिलता है कि 179 लैंग्वेजेस हैं एंड ओवर 544 डायलेक्ट्स हैं according to Grierson's linguistic survey of India 1903-1928। अब लैंग्वेज और डायलेक्ट्स में अंतर क्या होता है? हिंदी जैसे कि एक लैंग्वेज है, अब मेरे यहाँ पे जहाँ पे मैं लैंग्वेज हिंदी बोल रहा हूँ और यहाँ से 50 किलोमीटर दूर अगर मैं जाऊँगा तो वहाँ पे भी हिंदी ही बोल रहे हैं, लेकिन थोड़ी सी वो चेंज हो जाती है, प्रोनाउंसिएशन चेंज हो जाते हैं, कुछ वर्ड्स थोड़े अलग हो जाते हैं, तो इसको हम डायलेक्टिकल वेरिएशन बोलते हैं। है दोनों हिंदी, एक ही लैंग्वेज है, लेकिन डायलेक्ट अलग अलग है। अगर हम कंटेम्प्रेरी इंडिया की बात करें तो 22 शेड्यूल्ड, शेड्यूल्ड यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन में रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेजेस हैं इंडिया में और बहुत सारी नॉन शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस हैं।
हिंदी स्पीकर सबसे ज़्यादा परसेंटेज में है। शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस की अगर अपन बात करें तो संस्कृत, बोडो और मणिपुरी ये भी हमारे शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस हैं, लेकिन ये सबसे स्मॉलेस्ट ग्रुप्स को कंप्राइज करती हैं। अब अगर अपन इंडिया की बात करें तो जो लिंग्विस्टिक हमारे रीजन्स हैं, ऐसा डिवाइड नहीं है कि एक ये एक लैंग्वेज बोला तो पूरा उसमें हमने डिवाइड कर दिया और बाउंड्रीज बना दी। हमारे यहाँ डिवीजन इस तरीके से नहीं हुआ है। हमें ये भी देखने को मिलता है कि एक ही एरिया है, लेकिन आप जैसे जैसे आगे बढ़ते चले जाओगे तो वहाँ पर हमें नए डायलेक्ट देखने को मिलते जाते हैं। जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया, थोड़ा लैंग्वेज चेंज होने लगती है, तो ऐसा ग्रेजुअल चेंज हमें अक्रॉस इंडिया देखने को मिल जाता है। अगला क्वेश्चन है रिलीजन से related. Religion is one of the most dominant forces affecting cultural and political life of majority of Indians. Elaborate. नीचे के क्वेश्चन भी आप पॉज करके पढ़ लीजिएगा, कई बार रिलीजन से रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो हम सारे रिलीजन्स के नंबर्स को एक बार देख लेते हैं। हमारे इंडिया में रिलीजन्स का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। हमारे कल्चर और पॉलिटिकल जो एस्पेक्ट है वो काफ़ी हद तक रिलीजन से अफेक्ट होते हैं, तो उसको हम देख लेते हैं कि कितने रिलीजन है, क्या डिफरेंसेस हमें सब में देखने को मिलते हैं। हमारे यहाँ का पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है इंडिया का, वहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि ऐसा नहीं है कि सारे रिलीजन इक्वली हर जगह पे फैले हुए हैं, नहीं, हमें डिस्पैरिटीज देखने को मिलती है। किसी एक जगह पर किसी एक रिलीजन की बहुत न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ है, किसी एक स्टेट में, किसी एक डिस्ट्रिक्ट में, कहीं पे एकदम कम नंबर्स हैं। तो हम सबकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले हिंदूज सबसे मेजर ग्रुप है हमारे इंडिया का, जो कि सारे स्टेट्स में हमें ऑलमोस्ट देखने को मिल जाता है। Typically ranging from 70 to 90% in almost all regions, except कुछ रीजन्स हैं जहाँ पे इनका नंबर हमें कम देखने को मिलता है। तो हम बात कर लेते हैं उन एक्सेप्शंस की। हो गए इंडो बांग्लादेश और Indo Pakistan borders, Jammu and Kashmir regions, hill states of north east and Deccan plateau and Ganga plain के कुछ रीजन्स। यहाँ पे बस हिंदू पॉपुलेशन कम देखने को मिलती है, बाकी हर जगह पर 70 टू 90% पॉपुलेशन हिंदू है। फिर मुस्लिम्स, हमारी माइनॉरिटीज़ में सबसे मेजर जो माइनॉरिटी है, सबसे बड़ी, वो है मुस्लिम्स की। ये जम्मू एंड कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है। इसके अलावा वेस्ट बंगाल और केरला के कुछ रीजन्स, यूपी के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में काफ़ी ह्यूज नंबर में, दिल्ली के इन एंड अराउंड काफ़ी ज़्यादा है, लक्षद्वीप, लक्षद्वीप में मेनली कश्मीरी वैलीज और लक्षद्वीप में हमें काफ़ी मेजॉरिटी मुस्लिम्स की देखने को मिल जाती है। फिर क्रिश्चियन पॉपुलेशन, ये जनरली रूरल एरियाज में हमें देखने को मिलती है। इसके अलावा ये वेस्टर्न कोस्ट और गोवा और केरला इन जगहों के रीजन में काफ़ी ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है। इसके अलावा hill states such as Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Chota Nagpur area and the hills of Manipur, यहाँ पे भी हमें क्रिश्चियन पॉपुलेशन काफ़ी देखने को मिलती है। सिख्स सबको पता है पंजाब रीजन में बहुत ज़्यादा है, हरियाणा और दिल्ली रीजन में बहुत ज़्यादा है। जैन्स और बुद्धिस्ट ये छोटे रिलीजियस ग्रुप्स हैं, इनके भी कुछ एरियाज में हमें काफ़ी कॉन्सेंट्रेशन देखने को मिलते हैं। राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र में जैन्स काफ़ी हैं, बुद्धिस्ट महाराष्ट्र के कुछ रीजन में काफ़ी ज़्यादा हैं, सिक्किम के रीजन में काफ़ी हैं, अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, त्रिपुरा, लाहौल एंड स्पीति इन हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे भी देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा ज़ोरास्ट्रियन भी कुछ जगहों पे फैले हुए हैं। Tribal and indigenous beliefs and faiths and beliefs. Indigenous यानी कि वहाँ के लोकल लेवल पे जो बिलीफ्स एंड फेथ्स वाले जो ग्रुप्स हैं ये भी हमें देखने को मिल जाते हैं। इस तरीके के लोग अक्रॉस इंडिया हमें कई सारे देखने को मिल जाते हैं। तो ये हो गए हमारे इंडिया के सारे रिलीजियस ग्रुप्स। अब एक छोटा सा क्वेश्चन है, मार्जिनल और मेन वर्कर्स में डिस्टिंग्विश करिए। मेन वर्कर यानी कि जिसके पास एटलीस्ट 183 डेज या फिर 6 मंथ्स का वर्क है एक साल में, मार्जिनल यानी कि जिसके पास नहीं है, इससे कम वर्क कर रहा है वो। अब हम एक क्वेश्चन देख लेते हैं जिसमें पुराने वाले क्वेश्चन का भी रोल है। Write a short note on India's composition of working population with examples. हम अलग-अलग सेक्टर्स की बात यहाँ पे कर रहे होंगे, वर्किंग पॉपुलेशन की बात कर रहे होंगे, तो कैसे भी फॉर्मेशन के साथ आए, हम टॉपिक हमारा यही होने वाला है। इंडिया में तीन ग्रुप्स हमें देखने को मिल जाते हैं, एक हो गए मेन वर्कर्स, दूसरे मार्जिनल वर्कर्स और तीसरे नॉन वर्कर्स। हमारे यहाँ पे सिर्फ 39.8% जो पॉपुलेशन है वो वर्कर क्लास में आती है, चाहे वो मेन या फिर मार्जिनल वर्कर्स हो। और 60% पॉपुलेशन ऐसी है जो इन लोगों पे डिपेंडेंट है क्योंकि खुद काम नहीं कर रहे हैं, खुद नॉन वर्कर्स हैं। तो हमें काफ़ी हाई नंबर ऑफ पॉपुलेशन देखने को मिलता है जो कि अनएम्प्लॉयड है या फिर अंडर एम्प्लॉयड इंडिविजुअल्स हैं। ये जो नंबर्स हैं वो अलग-अलग स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में थोड़ा बहुत वेराई करते हैं। फॉर एग्जाम्पल गोवा में 39.6% वर्किंग क्लास है अप्रॉक्सीमेटली और 49.9% है दमन एंड दीव में। तो एकदम बहुत मेजर डिफरेंसेस नहीं है, पर हमें थोड़े मॉडरेट चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। कुछ जगहों पे हायर वर्किंग पॉपुलेशन है, कुछ जगहों पे कम है। हाई वर्क परसेंटेज वाली स्टेट्स कौन सी कौन सी हैं? हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय। और यूनियन एंड टेरिटरीज में दादरा, नागर हवेली, दमन एंड दीव, यहाँ पे हाई वर्किंग पॉपुलेशन हमें देखने को मिलती है। अब हम बात कर लेते हैं कौन से वो सेक्टर्स है जहाँ पे ये वर्किंग पॉपुलेशन मेनली इंगेज है। सबसे मेन सेक्टर है हमारा प्राइमरी सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर, जो कि काफ़ी ह्यूज नंबर्स में कंपेयर टू सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर्स। 54.6% जो टोटल वर्किंग पॉपुलेशन है वो एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है, 3.8% हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज में और 41.6% trade, commerce, construction and services वगैरह में। हमें मेल नंबर्स ज़्यादा देखने को मिलते हैं, मेल पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, फीमेल पॉपुलेशन उतनी ज़्यादा नहीं है, किसी भी सेक्टर की हम बात कर लें। अगला क्वेश्चन आता है, why has the government launch the Beti Bachao Beti Padhao campaign? Beti Bachao Beti Padhao क्यों लॉन्च किया है? हमारी सोसाइटी मेल्स, फीमेल्स, ट्रांसजेंडर्स ऐसे अलग-अलग नेचुरल डिविजन्स देखने देखती है। कभी हमें लग रहा होता है ये नेचुरल है, बायोलॉजिकल है, लेकिन एक फैक्ट ये भी है कि एक्चुअली में ना हमारी जो थिंकिंग है वो सोशल की, सोसाइटी की एक्सपेक्टेशन से शेप होती है। सोसाइटी कैसे लॉज बना रही है, किस तरीके से इनको डिफ्रेंशिएट कर रही है, उस तरीके से हम भी डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, ना कि कई बार उनके बायोलॉजिकल डिफरेंसेस से। हमें इंडिया में काफ़ी डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, सोशल इनइक्वालिटीज़ देखने को मिल जाती हैं, डिस्क्रिमिनेशन और एक्सक्लूजन देखने को मिल जाता है ट्रांसजेंडर्स का या फिर फीमेल्स का बहुत हद में। इन बायोलॉजिकल डिफरेंस के बेसिस पे ये सब ईविल चीज़ें की जा रही होती हैं। अगर आप आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन को एक्सक्लूड कर दोगे, उनको डिस्क्रिमिनेट कर रहे होगे, तो आपकी जो प्रोग्रेस है सोसाइटी की वो हैम्पर होगी ही होगी। यूएनडीपी ने भी यही बात बोली है कि अगर डेवलपमेंट में आप If development is not engendered it is endangered, यानी कि अगर आप सारे जेंडर्स को इंक्लूड नहीं करोगे डेवलपमेंट में तो आप गलत राह पे चल रहे हो, it is endangered. तो डिस्क्रिमिनेशन जो की चीज़ है, स्पेशली जेंडर डिस्क्रिमिनेशन बिल्कुल गलत है, it is a crime against humanity. तो हमें एफर्ट्स डालने पड़ेंगे इनइक्वालिटीज़ को ख़त्म करने में, चाहे वो एजुकेशन में हो, एम्प्लॉयमेंट में हो, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन में हो, वेज हो, वेज डिफरेंसेस हो, या फिर right to live with dignity में डिफरेंसेस हो। इन सबको अगर ख़त्म करना तो हमें एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, जिसके लिए ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो कैंपेन है वो लाया गया है। कोशिश गवर्नमेंट की यही रहती है कि सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन कम हो। इन डिस्क्रिमिनेशन को अगर हम हटा नहीं पाएंगे तो हम कभी भी सोसाइटी को सिविलाइज नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए ये पूरा कैंपेन आया है, जिसका मेन एम क्या है, इन सारे इनजस्टिसेस को पूरे नेशन वाइड ख़त्म करना। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन आता है, what does the sectoral workforce of population in India signify? तो हमने जो वर्कफोर्स की बात करी थी, अब हम थोड़ा और अच्छे से देख लेते हैं कि किन सेक्टर्स में किस तरीके से ट्रेंड्स हमें देखने को मिल रहे हैं इंडिया में। हमने पहले ही बात कर लिया कि प्राइमरी सेक्टर में सबसे ज़्यादा वर्कफोर्स हमारा लगा हुआ है कंपेयर टू सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर्स। लेकिन एक और चीज़ ये भी है कि एग्रीकल्चरल सेक्टर में जो हमारा प्राइमरी सेक्टर है उसमें हमें डिक्लाइन देखने को मिला है over the last few decades. 2001 में 58.2% था यहाँ पे, अब 2011 में 54.6% हो गया और फ्यूचर में अभी 2024 में तो और भी ज़्यादा काफ़ी नंबर गिर गया है। इसका रीज़न क्या है? जो सेकेंडरी और टर्शरी एक्टिविटीज़ हैं, जो सेक्टर्स हैं, वो काफ़ी ज़्यादा राइज कर रहे हैं। हमें शिफ्ट देखने को मिल रहा है वर्कर्स का from agriculture to mainly tertiary sector and even secondary sector. तो आप इस हेडिंग को बना सकते हैं, एक सेक्टोरल शिफ्ट हमारी इंडियन इकोनॉमी में आया है, नॉन फार्म से अब फार्म एक्टिविटीज़ से अब नॉन फार्म एक्टिविटीज़ की तरफ लोग जा रहे हैं। अब हम स्टेट वाइज भी बात कर लेते हैं। Geography में अगर आप नंबर्स नहीं लिखेंगे, स्टेट्स मेंशन नहीं करेंगे तो क्या आंसर लिखा आपने। हिमाचल प्रदेश और नागालैंड ये वो रीजन है जहाँ पे हमें कल्टीवेटर्स की पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, वाइल बिहार, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, यहाँ पे हमें एग्रीकल्चर लेबर्स की पॉपुलेशन बहुत हाई देखने को मिलती है। लेकिन अगर अपन उन एरियाज़ की बात करें जहाँ पे अर्बनाइजेशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, जैसे कि दिल्ली, चंडीगढ़, पुदुचेरी, तो यहाँ पे हमें नॉन फार्म सेक्टर्स में ज़्यादा पॉपुलेशन देखने को मिल रही है। तो इससे हमें समझ में आता है कि एग्रीकल्चर लैंड की थोड़ी सी लिमिटेशन है, अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज कम है, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ अब कम हो रही हैं और अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, इंडस्ट्रीज ज़्यादा सेटअप हो रही हैं, हेंस नॉन एग्रीकल्चरल जो पॉपुलेशन थी वो अब इंडस्ट्रियल सेक्टर में जा रही है। अब हमने सारे आंसर्स और टॉपिक्स तो पढ़ लिए, लेकिन आंसर फ्रेमिंग भी उतनी ही इंपॉर्टेंट होती है जितना आंसर पता होना। तो अगर आपको आंसर फ्रेमिंग में थोड़ी सी भी दिक्कत आती है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आंसर राइटिंग का course top quality top notch course है, इसको आप परचेज कर लीजिएगा। आपकी आंसर राइटिंग की सारी दिक्कतें जड़ से मिट चुकी होंगी। इसी के साथ ये वीडियो खत्म होता है। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा। Bye bye, signing off, Dev Tenguria.